Welcome student, आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है लिमिटेशन ऑफ Management Accounting. हर एक टॉपिक में कुछ बेनिफिट्स होते हैं तो कुछ भी होती हैं, और लिमिटेशंस जो होती हैं वो हमारे स्कोप को बनाए रखती है कि भाई हम जब उसमें और रिसर्च करेंगे, जब हम और स्टडी करेंगे तो शायद कुछ और भी निकल कर आ सकता है।
लिमिटेशन।
तो क्या लिमिटेशंस है हमारी Management Accounting पर, आज इस पर हम डिस्कशन कर रहे हैं। फर्स्ट पॉइंट हमारा है बेस्ड ऑन accounting इंफॉर्मेशन। जो Management Accounting है उसको हम पूरी Management Accounting हम किस बेस पर करते हैं, Financial Accounting के बेस पर करते हैं। हम जो हमें Financial Accounting में इंफॉर्मेशन मिली हुई है, मीन्स जो हमें जर्नल मिले हैं, लेजर मिले हैं, फाइनल, अम, ट्रायल बैलेंस के बाद हमने फाइनल अकाउंट बनाया है, उस इंफॉर्मेशन के बेस पर हम Management Accounting करते हैं, हमारा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन करते हैं। तो ये एक लिमिटेशन है। अगर हमारी कुछ भी मिस्टेक अगर Financial Accounting में हुई है तो वो मिस्टेक हमारी बढ़ती ही चली जाएगी। मतलब सेपरेट आइडेंटिटी नहीं है Management Accounting की, उसकी डिपेंडेंसी किसके ऊपर है, Financial Accounting के। तो पूरा बेस्ड क्या होता है, Financial Accounting बेस्ड होता है Management Accounting का। Next is point is lack of knowledge. यहाँ क्या होता है कि हमारा जो Management Accounting है, Management Accounting में हमारा नॉलेज लिमिटेड हो जाता है, थोड़ा कम हो जाता है, क्योंकि हम सब कुछ कर कर आते हैं Financial Accounting के अंदर। यहाँ हमें अपना एनालिसिस कर कर उसका इंटरप्रिटेशन देना है, हमें रिपोर्टिंग करनी है, उसका डिसीजन भी नहीं देना है। डिसीजन कौन लेगा, मैनेजमेंट पर्सन लेगा, टॉप मैनेजमेंट लेंगे। तो यहाँ हमारा लैक ऑफ नॉलेज होता है कि भाई उसको हमें प्रिपेयर नहीं करना है, हमें उसको सिर्फ इंटरप्रिटेट कर कर आगे डेटा को बढ़ा-, बढ़ाना। ये जो पूरा सिस्टम होता है कि जो Financial Accounting से आपने डेटा कलेक्ट किया, मीन्स आपने पहले रिकॉर्डिंग की है, क्लासीफाई किया है, समराइज किया है डेटा को और फिर फाइनल अकाउंट प्रिपेयर किया है। उस फाइनल अकाउंट को आपने Management Accounting के टूल्स एंड टेक्निक्स के बेस पर एनालाइज किया, पूरा उसका इंटरप्रिटेशन लगाया, तो एक ये बहुत कॉस्टली सिस्टम बन जाता है, क्योंकि इसमें हमें पर्सन की भी ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है, हमारा टाइम भी ज़्यादा लगता है। नेक्स्ट हमारा जो लिमिटेशन है वो डेवलपिंग स्टेज है, ये हमारी Management Accounting की।
अभी हम इसमें डेवलपमेंट ही कर रहे हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि जब हम इस सिस्टम को सिस्टम को समझ लेंगे और इसको एनालाइज कर लेंगे तो हम शायद और भी कुछ टूल्स निकाल पाएंगे या उसमें बेनिफिट्स निकाल पाएंगे Management Accounting के। तो अभी ये डेवलपिंग ही स्टेज है कि भाई हमें अभी सिर्फ रेशो एनालिसिस ही करने हैं या हमें कैश फ्लो बनाना है, फंड फ्लो बनाना है। अभी जो हमारी ये अलग अलग टूल्स एंड टेक्निक्स है, इसमें हम शायद कोई एक बेहतर टेक्निक भी निकाल सकेंगे जिसमें हम ओवरऑल फाइनेंशियल कंडीशन बता। Okay, thank you very much.